ओके, सो आइए हम लोग शुरुआत करेंगे। मेरा नाम है John Tirkey और मैं 16 साल से ज़्यादा हो गया जवानों के बीच में सेवा करता हूँ और अलग-अलग जगह प्रभु रखते हुए मुझे बहुत सारा अनुभव दिया है अपना अनुग्रह में और कई जगह इस्तेमाल किया। खास करके प्रभु मुझे टीचिंग का क्षेत्र में इस्तेमाल करता है और यूथ को काउंसलिंग करने के लिए। तो मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ कि आज मुझे ये मौका मिला है कि यहाँ पर आपके सामने एक स्पेशल टॉपिक में बातचीत कर सके। तो आज जो स्पेशल टॉपिक है, हर एक मसीही के लिए ये जरूरी है जानना। आ, बहुत सारे नए विश्वासी लोग हमारे यहाँ पर lifehta चैनल के माध्यम से जुड़ते हैं, अच्छी बात है, लेकिन आपको ये बातें जानकारी होना बहुत जरूरी जो आज जिस विषय में हम बात करने वाले हैं। आज का विषय सच में बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप आज का विषय को नहीं समझ पाएंगे ठीक से तो हो सकता है कि आपका परमेश्वर पर विश्वास और दुनिया के साथ चलते हुए इसमें कुछ गड़बड़ी या डगमगाना हो जाए। तो आज का जो मैसेज होगा, जो भी हम बातचीत करेंगे, यह आपको चुनौती देगा। आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे। प्रभु, हम आपसे प्रार्थना करते हैं, आज का वचन को प्रभु सुनने के लिए आप सहायता कीजिए, हर तरह का गड़बड़ी को आप दूर कीजिए, ताकि प्रभु जी हम अच्छा से सुन सके, समझ सके और जो कुछ भी हम समझे प्रभु जी उसको अपना जीवन में अप्लाई भी कर सके। हे मेरे परमेश्वर, हर तरह का टेक्निकल प्रॉब्लम को आप दूर कीजिए और आज का इस मीटिंग को अच्छा से आप करने के लिए सहायता और मदद करना परमेश्वर, यीशु के नाम से हम आपसे मांगते हैं, आमीन। तो आज हम लोग एक खास विषय में बातचीत करेंगे। मैं आपको पहले एक कहानी बताता हूँ। जब मैं छोटा था स्कूल में, तो उस समय में क्या हुआ, मैंने देखा मेरी माँ आ, आ, इतना लंबा लंबा कुछ कांटी है, उस कांटी को लेकर दीवार का कोना कोना में ठोक रही है, मतलब लंबा लंबा कील है, हम लोग जिसको नेल बोलते हैं। आ, उन दिनों में हम एक्चुअली हमारा जो घर है मिट्टी का है, अभी भी है, आ, तो मिट्टी का घर में किनारे ठोकना बहुत इजी है। तो मम्मी ने मार्तुल लिया और ठोकना शुरू किया। तो मैंने ऐसे ही मम्मी से पूछा कि माँ ऐसा क्यों कर रही है? तो माँ बोली कि हम लोग घर को बांध रहे हैं, इससे घर में ना वो कुछ बाहर का दुष्ट आत्मा या कुछ चीजें नहीं आएगा, ऐसे करके मम्मी ने बोलने लगी। मैं छोटा था तो मुझे उतना पता नहीं, चलो ठीक है, होता होगा घर को सुरक्षित करने के लिए। तो मैं जैसे जैसे बड़ा होता गया, चाहे अपना घर में या अपने आसपास के लोगों के साथ रहते रहते मैं देखा कई तरह का मान्यता या विश्वास जो है लोग मानते हैं, और मैं उन्हीं में थोड़ा थोड़ा विश्वास करते हुए बढ़ने लगा। जैसे उदाहरण के लिए आप लोग भी हो सकता है कि मानते होंगे या नहीं मानते होंगे, अपना विचार को बताना। मैं कुछ उदाहरण आपके लिए बता रहा हूँ। जैसे बिल्ली अगर रास्ता काट लेता है, मतलब हम हमारे से आगे अगर पार हो गया तो हम क्या करते हैं, तुरंत रुक जाते हैं। और या आपने भी देखा हो कई लोग रुक जाते हैं और फिर इंतजार करते हैं कि कोई सामने से पार हो और उसके बाद तब आप पार होते हैं। क्यों? क्योंकि शुभ या अशुभ मानते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि एक्सीडेंट हो जाए या काम बिगड़ जाए या कुछ ऐसा बात हो करके।
बात करना।
आ, माइक ऑफ कीजिएगा, जो भी एड, को एडमिन है, को होस्ट है, ध्यान दीजिएगा। ओके, तो कई ऐसा चीज जो है हम लोग आ, देखते हैं। और हाँ, एक बार क्या हुआ, मैं किसी एक व्यक्ति को हरा मिर्चा दे रहा था हाथ में ऐसा, तो उन्होंने हाथ नहीं बढ़ाया, उन्होंने आ, उसके पास एक कपड़ा था तो उन्होंने कपड़ा ऐसे आगे कर दिया और उसको ले लिया। तो मैं सोच में पड़ा, मिर्चा हाथ में क्यों नहीं लिया? बाद में मुझे ख्याल आया कि अगर मिर्चा हाथ में ले ले तो कुछ गड़बड़ी हो जाए या अशुभ हो जाएगा या झगड़ा हो जाएगा। और कई लोग, जब मैं बचपन में था तो आ, मतलब स्कूल, हाई स्कूल वगैरह में था, तो मैंने सुना कि मनी प्लांट लगाने से पैसा बढ़ता है, तो मैं ऐसा विश्वास कर लिया और <laughs> मैं भी घर में मनी प्लांट का पौधा कहीं से तोड़कर लाया और बॉटल में डाला, लग, लगाया। अगर आप देखेंगे अभी भी मेरा घर में मनी प्लांट है, लगाया है हमने, लेकिन मैं सोचा कि पैसा बढ़ेगा उन दिनों में, स्कूल के टाइम में जब हाई स्कूल में था तो, लेकिन पैसा वगैरह तो कुछ बढ़ा नहीं। और आपने ये भी सुना होगा कि अगर घर से बाहर निकल रहे हैं और पीछे से कोई टोक दे तो क्या होगा? आ, लोग बोलते हैं अशुभ है, काम बिगड़ जाएगा, काम बनेगा नहीं। ऐसा कई तरह का मान्यता या विश्वास जो है आ, हम मानते हैं या कुछ इस तरह का परंपरा को हम मानते हैं। तो मैं आपको अभी मौका देना चाहता हूँ, चार पांच लोग आप में से कुछ लोग जिन्हें इच्छा हो आप माइक ऑन करके बोलिए कि इस तरह का कुछ और विश्वास है जो आप अपने आसपास में देखते हैं, क्योंकि lifehta में आ, हिंदी बोलने वाले इंडिया का अलग अलग जगह से लोग जुड़ते हैं। आ, तो मैं चाह आपसे सुनना चाहता हूं कि इस तरह का कुछ विश्वास है जो आप अपने आसपास देखते हैं या अपने घर में देखें, आप बोल सकते हैं ऐसा क्या क्या है, एक एक करके बोलिएगा।
Praise Lord brother ji.
Yes yes बोलिए। हम्म,
जी अ, भैया मेरी आवाज ठीक है?
हाँ बिल्कुल ठीक है, बोलिएगा।
आ रही है ना?
हम्म
जी तो ब्रदर अंधविश्वास तो बहुत है, लेकिन जो हम नॉर्मली बहुत ही बेसिकली देखते हैं जब हम जाते हैं स्कूल में, जाते समय मैं और मेरी बेटियां, तो रास्ते में वहां पे एक चौरस्ता है,
हम्म
तो वहां पे लोग अ, जैसे सात अनाज कुछ करके ऐसे कहते हैं हमारे ना यहाँ पे, तो अनाज कुछ दालें मिक्स करके अलग अलग वैरायटी की वो डाली होती हैं वहाँ पे सेंटर पे, कि वहाँ से लोग गुजरेंगे और हमारे जो ग्रह दोष जो है ना वो उन लोगों पे पड़ जाएँगे और हम जो है आजाद हो जाएँगे, मुक्त हो जाएँगे अपने ग्रह चक्कर से।
हम्म हम्म। अच्छा।
तो कई बार दालें होती हैं, कई बार नमक डाला होता है, नमक और दाल होती है, कई बार काला कपड़ा होता है, तेल डाला होता है वहाँ पे, ऐसे ऐसे करके वहाँ पे चौरस्ते में होता है बहुत ज्यादा।
अच्छा। जी sister, thank you so much, आपने बताया।
तो वहाँ तो कभी।
हम्म। अ, और कोई बताना चाहेगा ऐसा कुछ और होता है क्या कुछ आपका एरिया में? बोलिएगा, कोई और बोल सकते हैं?
Hello pastor ji, my name Manoj Kumar.
हाँ मनोज जी बोलिएगा।
हाँ सर जी, बहुत सारी ऐसी समस्या देखने को मिलती है। अगर कोई छींक देता है ना तो लोग रुक जाते हैं।
हम्म हम्म।
अगर किसी को भूत की समस्या होती है तो उसके लिए वो उसके लिए ताबीज बनता है, ताबीज पहनाते हैं गले में, हाथों में। और बच्चों के लिए भी मतलब कि इस तरह की झाड़ फूंक, मतलब कि ये सारी समस्याएँ हम लोगों को अ, पिछड़ा बनाए हुए हैं और हमें मतलब कि तरक्की के रास्ते से रोकती हैं। ऐसे आडंबर बने हुए हैं जिस जिनकी अ, द्वारा मतलब कि हम पूरा तरीके से परेशान हैं। हमारे देश में ऐसी समस्या अधिक से अधिक हैं, एक नहीं हजारों हैं।
जी जी आ, आ, ओके, आपने ताबीज और ये सब चीजों का जिक्र किया है।
जी।
Thank you, ये बात अ, सही है। कोई और बोलना चाहेगा? कोई और बोलना चाहेगा? और क्या
हाँ
हाँ, मैं ये
आपको दिखा दे, बोलिए।
शिवम भाई।
मैं मैं ये बोलना चाहता हूँ, आ, कोई भी फंक्शन में विधवाओं को सामने आने नहीं देते हैं कि उनकी परछाई अगर आ जाएगी तो अच्छा नहीं होगा।
यस।
ये मसीही परिवार में, मोहल्ले में या कोई भी फंक्शन में देखा जाता है, विधवाओं को सामने आने नहीं देते हैं। यही है।
जी, आ, आपने सही बात को बताया। आ, ऐसा कई जगह में होता है। Thank you. वो भी क्रिश्चियन परिवार में भी है, देखा है आपने। Thank you इस बात को बताने के लिए। कोई और है जो बताना चाहते हैं?
ब्रदर क्रिश्चियन परिवार में ये नियम लागू नहीं है, लेकिन इसमें मैं हमारे परिवार में अभी है।
हाँ हाँ,
आ, जैसे कि बिल्ली रास्ता काटती है का, काटती है तो कहीं जाना नहीं, कोई छींक दिया तो रुक जाना, पीछे से कोई आवाज दे दिया तो जाना नहीं, वहीं रुक जाना, ऐसी ऐसी बातें हैं।
बोलिएगा ब्रदर। हम्म हम्म। ठीक है, ऐसा बातें है, है ना, होता है, देखा है आपने। कोई और एक जन बताइए, स्पेशली क्रिश्चियन परिवार में या ऐसा मसीही लोगों के बीच में या चर्च में आपने कभी देखा या सुना है तो आप बता सकते हैं। उसके बाद फिर आगे हम लोग देखेंगे परमेश्वर का वचन इसके बारे में क्या बोलता है। ओके, और कोई एक जन बताएँगे?
ब्रदर प्रेज the Lord, मैं बोलना चाहूँगा कुछ। जय मसीह सभी को।
ओके, जय मसीह की।
अ, मसीह में ही मैं कुछ कुछ चीजों को सुना जब मैं मसीह में आया तो मसीह के ही कोई जन जैसे बोलने लग गए कि आपके इस कलर के कपड़े में किसी ने कुछ कर दिया है
हम्म। हम्म।
तो आपको ये कपड़ा को उतार के फेंकना होगा <clears throat> या जलाना होगा, आप अपने से दूर रखो, ये बेडशीट आपको अलग करना पड़ेगा और ये बेडशीट में आप मत सोइए क्योंकि इसमें स्प्रिट लगा हुआ है। तो क्या ये मतलब ये कहना सही है?
अच्छा। हम्म।
मतलब मसीह से ही मैं सुना, जो, जो मसीह को जो बिलीव करते हैं, जो जीसस को जो बिलीव करते हैं, वो उनके मुंह से ही मैं सुना इस चीज को। तो क्या ये सही है कि हम अपना उतारा पहना हुआ कपड़ा को हम बाहर फेंक दें या सोया हुआ बेडशीट को चेंज कर दें? बाहर का आदमी बोलता है समझ में आता है, लेकिन जो जीसस में है, जो मसीह में है, वही इस तरीके का एडवाइस कर रहे हैं, तो क्या सही है क्या ये?
जी। जी सही है गलत है हम इसे आगे देखेंगे। थैंक यू ब्रदर आपका अपना जो विचार है उसको बताने के लिए। तो अगर हम ऐसा देखें, हाँ बोले, और कोई बोलना चाहते हैं?
सर जी। हाँ सर जी, हाँ सर जी, और भी है, जैसे मंगलवार शनिवार मतलब कि सेविंग नहीं करवाना, बाल नहीं कटवाना, और मंगलवार शनिवार अ, मीट मांस नहीं खाना, मतलब कि ये भी एक ऐसी परंपरा है हिंदू रिलीजन में जो मतलब कि इसको अशुभ मानते हैं। और अगर कोई खा भी लेता, अगर वो बाल कटवाते हैं तो बाल नहीं कटवाने देते हैं। मैं एक बार मंगलवार के दिन बाल कटवाने गया तो पूरा मार्केट में सारे नाइयों की दुकान बंद। मेरी उनसे बहस हो गई, मैंने कहा ऐसा क्यों? कह रहे नहीं हमारी मीटिंग हो गई, हमारे अध्यक्ष ने मना कर दिया। तो मैंने कहा ऐसा कानून में है क्या? बोले नहीं है कानून में। तो फिर मैंने उसकी रिपोर्ट भी लिखवाई। मैंने कहा जब नहीं है तो ऐसे रूल्स क्यों बना रखे आप लोगों ने?
अच्छा अच्छा
तो ऐसी आडंबर है पूरी तरीके से बर्बादी के।
अच्छा ठीक है, thank you, thank you so much भाई, आपने इस बात को बताया है।
जी जी, एक एक लास्ट पॉइंट मैं मैं इनको भैया को सुन के, जो हमारे यहाँ पे लोकेलिटी में फेमस है बहुत ज्यादा, हमारे यहाँ मानते हैं कि अ, मंगलवार और शनिवार को कपड़े नहीं धोना और झाड़ू नहीं लगाना, और जिनका जिन लड़कियों का एक भाई हो उनको बाल नहीं धोने मंगलवार और शनिवार को, और जो पत्नी है वो शनिवार को बाल नहीं धोएगी, वो उसके हस्बैंड के लिए अच्छा नहीं होता है।
हम्म। हाँ बोलिए बोलिए। हम्म हम्म।
ऐसी हमारे यहाँ पे मान्यता है, लोग करते हैं ऐसे, लेकिन हम नहीं मानते।
जी जी thank you.
ये कुछ Point है।
Hmm thank you Pooja ma'am. आ, ये बात जो आपने बताया है, अच्छा बात बताया। तो ऐसा कई विश्वास है, है ना। थोड़ा देर अभी कुछ और बातों को हम लोग सुनेंगे। तो मैं चाहता हूं कि आप अपना जो है अब माइक थोड़ा देर के लिए ऑफ रखिएगा और ध्यान से सुनिए। ऐसा कई विश्वास है, जैसे उदाहरण के लिए आ, कई लोग है ग्रहों को काटने के लिए अंगूठी पहनते हैं। ये तो हमारा शादी वाला अंगूठी है।
इसमें कोई पत्थर नहीं लगा है। तो इस तरह के कुछ लोग हैं पहनते, यहाँ तक कि क्रिश्चियन लोग भी मैंने देखा है। और कई लोग हैं ऐसा जो बहुत अच्छा तरीके से सुंदर से सजा के एक लाफिंग बुड्ढा, ये मोटा सा रहेगा, पेट निकला हुआ रहेगा और गाल फुला हुआ रहेगा और वो हंसता हुआ दिखाई देगा। उस बुड्ढा को रखते हैं, लाफिंग बुड्ढा को, ताकि घर में खुशी या सुखी परिवार बना रहे। कुछ लोग आपको हो सकता है कि गिफ्ट दिए होंगे कछुआ, टोर्टोइस है ना, कछुआ दिए होंगे और उस कछुआ को आप पानी में रखते हैं या घर में कुछ जगह में सजा के रखते हैं। कई ऐसा क्रिश्चियन घर में मैंने देखा है। और घर का दरवाजा में भी एक तरीके का चाइम, मतलब आवाज छिंग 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 करके आवाज करने वाला कुछ ऐसा झूला सा टंगा हुआ रहता है, इस तरह का चीजें। ये लाफिंग बुड्ढा, फेंगसुई या और भी कछुआ या इस तरह का कुछ चीजें। एक्चुअली में ये दूसरा कंट्री का, जापान का या अदर कंट्री का गॉड है, वहां का भगवान है और हम उसे फैशन के तरीके से अच्छा दिखने के लिए घर में रखे हैं। तो ऐसा भी चीजें हैं। और आ, कई बार ऐसा होता है ना, जैसे मैं भी बचपन से देखा, मतलब अगर चप्पल उल्टा है ना तो मम्मी कहते हैं सीधा करो नहीं तो झगड़ा हो जाएगा, या फिर कैंची ज्यादा टकर टकर मत करो नहीं तो ये हो जाएगा, या फिर सुई रात में जो है नहीं देते, नाखून रात में नहीं काटना। ऐसा कई एक विश्वास है जो पाया जाता है। अब इन सब विश्वासों के बारे में बाइबल क्या बताता है, या अगर इसे कोई मानता है, चाहे वो अन्य जाति हो, चाहे वो परमेश्वर को मानने वाले हम मसीही लोग हैं या कोई भी है, तो इनके साथ परमेश्वर क्या करेगा, क्या बताता है परमेश्वर का वचन। आइए हम बहुत ध्यान से आज का वचन को सुनेंगे और मैं चाहूंगा आप आखिरी तक बने रहे। ओके, परमेश्वर का धन्यवाद हो कि आज पचास से ज्यादा लोग जुड़ रहे हैं। आप प्रार्थना कीजिएगा कि हर कोई इस बात को समझ सके। आइए हम लोग पुराना नियम में से वचन खोलेंगे। पुराना नियम में व्यवस्था विवरण अठारह अध्याय, पुराना नियम में से व्यवस्था विवरण अठारह अध्याय में से हम लोग देखेंगे। अठारह अध्याय उसका नौ से तेरह वचन तक। पुराना नियम व्यवस्था विवरण अठारह अध्याय उसका नौ से तेरह। तो मैं आपके लिए पढ़ता हूं और आप बीच बीच में तैयार रहिएगा जब मैं आपको बोलूं पढ़ने के लिए, ठीक है। फिर भी अभी मैं पढ़ देता हूं। यहाँ ऐसा लिखा है, जब तू उस देश में पहुंचे जो तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देता है, तब वहां की जातियों के अनुसार घिनौना काम ना करना ना सीखना। तुझ में कोई ऐसा ना हो जो अपने बेटे या बेटी को आग में होम करके चढ़ाने वाला या भावी कहने वाला या शुभ अशुभ मुहूर्तों का मानने वाला या टोन्हा या तांत्रिक या बाजीगर या ओझों से पूछने वाला या भूत साधने वाला या भूतों का जगाने वाला हो।
क्योंकि जितने ऐसे ऐसे काम करते हैं वे सब यहोवा के सामने घृणित हैं, और इन्हीं घृणित कामों के कारण तेरा परमेश्वर यहोवा उनको तेरे सामने से निकालने पर है। तू अपने परमेश्वर यहोवा के सम्मुख सिद्ध बना रहना। पुराने नियम के का ये जो वचन है व्यवस्था विवरण से है। आइए इसको हम लोग थोड़ा समझेंगे, पहले बैकग्राउंड समझेंगे। इजरायली लोग मिस्र देश में एक जगह में रह रहे थे। 430 साल के बाद परमेश्वर वहां से मूसा का अगुवाई में इजरायलियों को निकालकर एक ऐसा जगह में लेके जा रहा है जहां पर अन्य जाति लोग रहते हैं। ओके, और लाखों इजरायली गाय, बैल, भेड़, बकरी, बूढ़ा, स्त्री सबके साथ धीरे धीरे वो कनान देश की ओर या प्रतिज्ञा किया हुआ जगह की ओर जा रहे हैं। और रास्ते में परमेश्वर कई एक बातें अपना दास मूसा के द्वारा से इजरायलियों को बता रहा है, और उनमें से एक शिक्षा ये भी है। अब परमेश्वर क्या बोल रहा है इजरायलियों को, यहां पर बोलता है जब तू उस देश में पहुंचे, मतलब कौन सा देश? जहां पर पहले से जाने के लिए प्रतिज्ञा किया हुआ है और वहां पर पहले से ही कोई लोग रहते हैं और कई तरह का अन्य जाति, हित्ती, परेजी, परिजी, अमालेकी और कई कई ऐसा नाम है, कई लोग वहां पे रहते हैं। अब वहां पर पहुंचे तो उनके जैसा घिनौना काम नहीं करना, बहुत घृणित काम वो लोग करते हैं। तो क्या घृणित काम उन दिनों में होता था? एक बड़ा चीज जो उन दिनों में होता था, अपने बच्चों को या बेटा या बेटी को आग में होम करके चढ़ाते। अभी आग में होम करके चढ़ाने का क्या मतलब है, ध्यान दीजिएगा। आग में होम करके चढ़ाने का मतलब क्या है? आ, ऐसा है कि बलि दे रहे हैं, आग में जला दे रहे हैं जिंदा, या फिर आ, काट के मारने के बाद में जला रहे हैं। किस तरह का मतलब भयानक भयानक चीजें वहां पे हो रहा है उस देश में। और याद रखिए, जहां ह्यूमन सेक्रीफाइस होता है, मानव बलिदान होता है, वहां पर जो बुराई है ना बहुत चरम सीमा में होता है। वहां पर व्यभिचार, अडल्टरी, वेश्यावृत्ति बहुत ज्यादा हाई लेवल में होता है ऐसा जगह में। तो ये सब चीजें वहां पे चल रहा है और उसी देश में परमेश्वर अपने लोगों को, इजरायलियों को लेके जा रहा है और बोलता है उनके जैसा ऐसा मत करना। आगे ये बोलता है भावी कहने वाला, भविष्य का बारे बताने के लिए कुछ शक्ति का इस्तेमाल करते हुए भविष्य का बारे बताना। तो भविष्य का बारे में बताने वाला जो चीज है, जो आज हम लोग देखते हैं, वो आज से नहीं, कई साल से, हजारों साल से चल रहा है ये रीति।
और शुभ अशुभ मानने वाला है कि भाई ये दिन शुभ है, ये दिन खराब है, ये दिन अच्छा नहीं है, ये नंबर सही है, ऐसा मानने वाला, और टोना करने वाले, तांत्रिक करने वाले और ओझा और कई तरह के लोग वहां पर पाए जाते हैं। इस तरह का बात परमेश्वर वहां पे बोल रहा है। अभी अगर हम बात करेंगे भविष्य कहने के बारे में, तो एक बहन ने सवाल पूछा कि परमेश्वर के भी तो कई ऐसे लोग हैं जो भविष्य बताते हैं, तो उनका भविष्य बताना और ये लोग जो भविष्य बताते हैं उसमें क्या अंतर है? जरूर है कुछ अंतर। इसको मैं बेसिक चीजें आपको बताता हूं, इसको समझिएगा, ध्यान से सुनिए। देखिए ऐसा है ना, जब आप अगर नया नियम में प्रेरितों के काम 16 अध्याय में देखेंगे तो 16 अध्याय में पौलुस और सिलास प्रार्थना करने का जगह, मतलब और चेले प्रार्थना करने का जगह जा रहे थे, तो भविष्य बताने वाली एक स्त्री थी जो जान ली थी कि ये परमेश्वर के लोग हैं, और उसके पीछे पीछे आकर चिल्लाती थी कि ये परमेश्वर के लोग हैं, ये हमें परमेश्वर का मार्ग या सच्चाई बताने आए हैं। और पौलुस को अच्छा नहीं लगा, चेलों को अच्छा नहीं लगा, तो उन्होंने क्या किया, आज्ञा दिया और दुष्ट आत्मा उसमें से निकल गया और भविष्य बताने का जो ताकत है ना, खत्म हो गया। यहाँ ये उदाहरण से हमें क्या पता चलता है, दुष्टात्मा के अंदर भविष्य बताने का एक लिमिटेड पावर है और लोग दुष्टात्मा का ताकत से भी भविष्य बता सकते हैं। तो ये ताज्जुब का बात नहीं करना है कि क्योंकि परमेश्वर के लोगों का नाम से, मेरा मतलब कि मैं परमेश्वर के तरफ से आया हूं, मैं भविष्यवाणी करता हूं, ऐसे कुछ लोग मिलेंगे और लगेगा कि हाँ वो सही में ऐसा पास्टर है, पर हमें इस बात को परखना है, जानना है कि ये परमेश्वर की ओर से है या नहीं। आप अगर चलिए हम लोग इस वचन को तो यहाँ खोले रखिएगा, बंद मत कीजिएगा व्यवस्था विवरण। आइए हम लोग अब पढ़ते हैं प्रेरितों के काम 16 अध्याय से, और मैं चाहता हूं आप मेरे साथ खोलिए प्रेरितों के काम 16 अध्याय और उसका 17-18 वचन। ओके, मैं यहां आपके लिए पढ़ देता हूं। प्रेरितों के काम 16 अध्याय उसका 17, 18, 19 वचन। तो चलिए अब मैं देखता हूं, 18 वचन से पढ़ता हूं। वह बहुत दिन तक ऐसा ही करती रही, परंतु पौलुस दुखी हुआ और मुड़कर उस आत्मा से कहा, मैं तुझे यीशु मसीह के नाम से आज्ञा देता हूं, उसमें से निकल जा। और वह उसी घड़ी निकल गई। देखिए, दुष्टात्मा यहां पर उसका अंदर में है जो भविष्य बताने का ताकत दिया है, और जब पौलुस ने आज्ञा दिया दुष्टात्मा वहां से निकल गया। अब क्या हुआ इसके बाद आगे देखिएगा 19 वचन में, जब उसके स्वामियों ने देखा कि हमारी कमाई की आशा जाती रही ठीक है, तो क्या पता चलता है इस स्त्री का बहुत सारा मालिक है और इस स्त्री को इस्तेमाल करके भविष्यवाणी का जो ताकत है उसका इस्तेमाल करके कमाई किया जा रहा है, कमाई किया जा रहा है। तो अगर आप कोई ऐसा व्यक्ति जो भविष्य बताता है और भविष्य बताने का कुछ खर्चा माँगता है, पैसा लेता है, उसका सेवकाई का मेन केंद्र पैसा है, तो आप इस बात को जान लीजिएगा वो परमेश्वर का ओर से नहीं है। वो सामर्थ, वो ताकत परमेश्वर का ओर से नहीं है, वो दुष्टात्मा की ओर से है। क्योंकि उस तरह का सामर्थ कहीं ना कहीं पैसा के साथ जुड़ा रहता है या लालच के साथ जुड़ा रह, जुड़ा रहता है। तो इससे आप समझ सकते हैं। अगर कोई ऐसा सेवकाई जो भविष्यवाणी बहुत किया जा रहा है और उसका जो मिनिस्ट्री है बिजनेस बना हुआ है, जहाँ पर पैसा मेन है, मैं आपको नाम लेकर के इस बात को मैं बता देना चाहता हूँ, आप इस बात को जान लीजिए। कई ऐसा लोग हैं जिनसे मैं मिला हूँ, वो चंडीगढ़ जाते हैं और फिर उससे आगे भी जाते हैं और बजिंदर जी के यहाँ पे जाते हैं, पास्टर बजिंदर सिंह, आप नाम जानते हैं अच्छा से, और वहाँ पर प्रार्थना के लिए जाते हैं। तो बारह हजार का अलग कैटेगरी है और ले हैंड करने का पच्चीस हजार रुपया लेते हैं और कुछ और भी चीजें हैं चंगाई के लिए तो पैसा लगता है। कुछ ऐसा भी एक पास्टर है जो पैसे लेकर के प्रार्थना करते, कहते कि आपको दान दसवांश हमें देना होगा, हम लोग आपको प्रार्थना सपोर्ट देंगे। तो ऐसा लोग है। तो भविष्य बताने वाला जो चीज है ना, ये यहाँ पे पहले भी होता था, आज भी होता है। हमें फर्क करना मालूम होना चाहिए। आ, मैं आ, आपको अपना जीवन का भी कुछ अनुभव थोड़ा देर में साझा करूँगा, बताऊँगा। आइए हम लोग आ, फिर से व्यवस्था विवरण उसका 18 अध्याय में आ जाएँगे। अभी एक सवाल जो आपसे पूछना चाहता हूँ और जो आपको बहुत सोचने के लिए मजबूर करेगा। अगर हम और आप विश्वासी लोग ऐसा विश्वास करते हैं तो क्या होगा हमारे साथ में? परमेश्वर हमसे क्या करेगा, कैसा सुलूक करेगा? आइए व्यवस्था विवरण में से हम पढ़ेंगे। अगर आप में से किसी ने खोल रखा है व्यवस्था विवरण 18 अध्याय, तो आप उसका 12 वचन को पढ़ दीजिए। व्यवस्था विवरण 18 अध्याय उसका 12 वचन पढ़िएगा।
क्योंकि जितने ऐसे ऐसे काम करते हैं वे सब यहोवा के सम्मुख घृणित हैं, और इन्हीं घृणित कामों के कारण तेरा परमेश्वर यहोवा उनको तेरे सामने से निकालने पर है।
आमीन, thank you. देखिए इस बात को जान लीजिए, उन दिनों में जिस जगह को परमेश्वर देने जा रहा है वहाँ पर बहुत सारा घृणित काम होता है और उसमें ओझा, भूत निकालना, तांत्रिक विद्या, टोना, सब तरह का चीजें चल रहा है। वहाँ से इजरायली इजरायली लोगों को मिस्र से निकाल के लाया है एक खास जगह कनान देश में, और उस आसपास का एरिया में यही सब हो रहा है। और परमेश्वर उन लोगों को कनान देश में से और उसके आसपास के एरिया से क्यों निकाल रहा है? क्योंकि वे लोग घृणित काम करते हैं। परमेश्वर उनको नाश कर रहा है क्योंकि वे लोग घृणित काम करते हैं और बोल रहा है कि मैं उनको निकालने पर हूं क्योंकि वे घृणित काम करते हैं। अगर हम और आप भी यीशु मसीह को ग्रहण करके इन्हीं घृणित कामों में, इन्हीं तरह का विश्वास में लगे रहेंगे तो परमेश्वर हमारे साथ क्या करेगा? जरा सोचिएगा इस विषय में, क्योंकि परमेश्वर के नजर में ये घृणित काम है और परमेश्वर ऐसे घृणित काम करने वालों को वहां से निकाला है। तो हम और आप विश्वास करने के बाद भी अगर हम इस तरह का कुछ चीजें में लगे हुए हैं तो क्या करेंगे? आप बोलेंगे नहीं मैं ये सब चीजें नहीं करता, लेकिन जिस माहौल में हम रह रहे हैं, जिस समाज में हम बढ़ रहे हैं, जिन लोगों के साथ हम उठते बैठते हैं, या हम जिस बैकग्राउंड से आए हैं, कहीं ना कहीं हमें इस तरह का विश्वास जो है बांधा हुआ है। आइए हम लोग पढ़ेंगे नया नियम में से। मैं आपसे चाहूंगा कि आप निकालिएगा नया नियम में से कुलुस्सियों का पत्री दो अध्याय, कुलुस्सियों का पत्री दो अध्याय, उसमें बहुत सारा वचन है, मैं कुछ सिलेक्टेड वचन को ही आपको पढ़ने के लिए कहूंगा। कुलुस्सियों का पत्री दो अध्याय उसका आठ वचन मैं आपके लिए पढ़ता हूं।
चौकस रहो,
कुलुस, आप पढ़िए पढ़िए।
चौकस रहो कि कोई तुझमें अ, कि कोई तुम तुम्हें उस तत्व ज्ञान और व्यर्थ धोखे के द्वारा अपना अहेर ना बना ले, जो मनुष्यों की परंपराओं और संसार की आदि शिक्षा के अनुसार तो है, पर मसीह के अनुसार नहीं।
ओके, थैंक यू. यहां पर परमेश्वर का वचन बोलता है सावधान रहना, ऐसा ना हो कि कोई तुमको बेकार में धोखा दे करके अहेर मतलब शिकार ना बना ले, कोई तुम्हारा शिकार ना कर ले। देखिए, हम ऐसा जंगल में रह रहे हैं जहां आसपास कई तरह का विश्वास के लोग हैं, कहीं ना कहीं वो हमारा जीवन में प्रभाव डालते हैं और हमें अपना शिकार बनाने के लिए कोशिश करते हैं। तो हमें सावधान रहना चाहिए, क्योंकि मनुष्य का कुछ ऐसा परंपरा है या संसार का कुछ ऐसा शिक्षा है जो मसीह का शिक्षा के साथ में मेल नहीं खाता, बाइबल का शिक्षा के साथ मेल नहीं खाता, तो हमें सावधान रहना चाहिए। आइए हम लोग सोलह वचन को पढ़ेंगे। कुलुस्सियों दो उसका सोलह पढ़िए।
इसीलिए खाने पीने या पर्व या नए चांद या सब्त के विषय में तुम्हारा कोई फैसला ना करे।
हम्म, परमेश्वर का वचन बोलता है खाने पीने में कोई तुम्हारा फैसला ना करे, मतलब ये खाना है ये नहीं खाना है, आज का दिन नॉनवेज नहीं खाना चाहिए, हाँ, और साग पात को खाना चाहिए, नहीं तो शुभ होगा या अशुभ होगा, ऐसा करके लोग बोलते हैं। और या फिर कुछ लोग ऐसा भी बोलते हैं कि आ, नया चाँद के बारे में, तो कई ऐसा पर्व या त्यौहार है जो हम लोग भारत में रहते हैं ना, तो चाँद से संबंधित है या तारा से संबंधित जुड़ा हुआ है। आ, मैं उसका नाम लेकर नहीं बताना चाहता, बट क्या ऐसा चीज है, अगर हम प्रभु में आने के बाद भी चाँद तारा का पर्व से संबंधित कुछ चीजें मानते या विश्वास करते हैं तो हमें सावधान रहना चाहिए। चाँद तारे से संबंधित हम लोग कुछ और भी विश्वास करते हैं आज के समय में, या फिर हम भविष्य से संबंधित आज भी चीजों का हम विश्वास करते हैं। वो क्या है मालूम है? वो है हम लोग राशिफल या ज्योतिष विद्या जो बोलते हैं ना, उस पर विश्वास करते हैं। आपने रोड के किनारे आ, बहुत सारे बाबा को देखा होगा जो कब आ, क्या बोलते हैं, तो, तोता, पैरोट, पैरोट लिए हुए पिंजड़ा में बैठे रहते हैं। और भी कई बाबा ऐसा होते हैं जो बैठे रहते हैं भविष्य बताने के लिए, हाथ की लकीरों को देखेंगे और बताएँगे। कुछ हद तक सामर्थ्य है उनके पास, उन्होंने कुछ विद्या अर्जित किया है, अच्छी बात है, इसमें कोई गलत नहीं, लेकिन हम विश्वासियों को उधर विश्वास नहीं करना है, ये बाइबल इस बात को बताता है। और कई विश्वासियों को मैंने देखा है वो राशिफल पर विश्वास करते हैं, न्यूज़पेपर खोलते हैं और उसके बाद उसमें से देखते हैं कि मेरा सप्ताह या आज का दिन कैसा बीतेगा। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम गलत करते हैं। परमेश्वर इससे घृणा करता है। विश्वासियों को परमेश्वर ने मना किया, हम और आप जो चुने लोग हैं उनको परमेश्वर मना किया है। हमें सावधान रहना चाहिए। और आ, आगे देखेंगे अठारह वचन पढ़िए, कुलुस्सियों दो उसका अठारह वचन।
कोई मनुष्य आत्महीनता और स्वर्गदूतों की पूजा करा के तुम्हें दौड़ के प्रतिफल से वंचित ना करे। ऐसा मनुष्य देखी हुई बातों में लगा रहता है और अपनी शरीर अपनी शारीरिक समझ पर व्यर्थ फूलता है।
Okay, thank you so much. तो कई ऐसे लोग हैं जो आत्महीनता और स्वर्गदूतों का पूजा करते हैं। तो जिब्राइल स्वर्गदूत का पूजा कर रहे हैं, कोई एंजल है, तो आपने कई ऐसा चित्र देखा होगा, है ना। और कई लोग ऐसे हैं जो संतों का पूजा करते हैं। संत मतलब जैसे कोई खास बहुत अच्छा मिशनरी रहा जिन्होंने बहुत सारा चमत्कार के काम किया, और उन लोगों का पूजा करते हैं, आ, उनका फोटो लगाते हैं, उनमें माला चढ़ाते हैं। तो ये भी गलत है और ये परमेश्वर को अच्छा नहीं लगता है। मैं एक उदाहरण अपना लाइफ से कुछ बातों को बताऊँगा। आ, मैं एक आ, जब मैं क्लास सिक्स में था तो मैं एक अंकल से मिला। मैं उसे प्यार से आ, मिश्रा अंकल और कोई कोई चीजों को बोला कर, ऐसा बोला करता था प्यार से। तो उन्होंने एक बात को बताया, क्योंकि वो ब्राह्मण परिवार से आए थे तो उन्होंने ना एक ऐसा कुछ साधना किया, मतलब बैठकर अपने ज- मतलब पाल्टी मार के जो बैठते हैं ना, वैसा बैठकर, और वो अपने आप को खाली किए और एक वैक्यूम में चलते गए, चलते गए, चलते गए। और जब वो वैक्यूम में चलते जाते हैं ना, तो एक टाइम ऐसा आया जिससे लगा कि उससे आगे अब नहीं बढ़ सकते। तो उन्होंने पूछा क्यों आगे नहीं जा सकते? तो आवाज आया कि अगर तुम्हें आगे जाना है तो अपना प्राण त्यागना पड़ेगा, मतलब देह त्यागना पड़ेगा, मर जाना पड़ेगा, मरने के बाद आगे जा सकते हैं। आपने कई लोगों का ऐसा सुना होगा आ, कि कोई बाबा ने समाधि ले ली, मेरा मतलब उन्होंने देह त्याग दिया, आ, अपना जान छोड़ दिया बैठे बैठे। तो ऐसा होता है। अभी ये जो देह त्यागना या अपने आप को खाली करके इस तरीके से जाना, ये एक तरीके से आत्महत्या है और शैतान इसके लिए उकसाता है। ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। कई लोग हैं जो इस तरह का विद्या से आपको सिखाएँगे खुद को खाली करो। परमेश्वर का वचन हमें अपने आप को खाली करने नहीं, पर पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होने के लिए बोलता है, इफिसियों पांच उसका अठारह में। और परमेश्वर हमें अपने आप को वचन से भरने बोलता है, हमारा हृदय में परमेश्वर का वचन भरा रहना ऐसा बोलता है, खाली करने के बारे में नहीं। अगर हम ऐसा करते हैं तो हम दुष्ट आत्मा को मौका देते हैं। आ, एक और कहानी आ, मैं बताऊँगा, आप ध्यान से सुनिए। एक खास जगह में आ, पास्टर जी को बुलाया गया कि आप आइए हमारे यहाँ पर प्रार्थना कीजिएगा। क्या हुआ कि वो पास्टर गए प्रार्थना करने के लिए, और जब वो पास्टर गए वहाँ प्रार्थना करने के लिए तो पास्टर को एहसास हुआ कि इस जगह में कुछ एक चीज है रखा हुआ है इस घर में, जिसके वजह से दुष्ट आत्मा का प्रभाव है। तो उन्होंने क्या किया, बोला कि आप उस चीज को हटा दीजिए, परमेश्वर आपका परिवार में अनुग्रह करेगा, आ, उससे दिक्कत है आपको। और कुछ ऐसा कुछ फोटो या कुछ चीजें था जो परमेश्वर को पसंद नहीं, मुझे नहीं पता एग्जैक्टली क्या था, बहुत पुराना कहानी है। तो क्या हुआ, वो व्यक्ति उसको हटाना भूल गए, दोबारा से वही प्रॉब्लम हुआ। और फिर वो पास्टर को फोन किए तो पास्टर ने बोला कि आप उसको हटाए या नहीं, तो वो बोला कि मैंने नहीं हटाया। तो कई ऐसा चीज है जो शैतान घर में, मसीह का घर में आ, अंदर घुस के तो परेशानी नहीं कर पा रहा है, लेकिन कुछ ऐसा है छोटा छोटा सा परेशानी डालता है और जिसके वजह से कई तकलीफ होता है। मैं अपना जीवन का एक दो अनुभव भी आपको बताऊँगा, उसके बाद फिर मैं आगे आपको और कुछ बताऊँगा। उसके बाद yoga के बारे में भी हम बातचीत करेंगे आपसे। देखिए, आ, बहुत पहले की बात है जब मैं मैं एक्चुअली टेंथ का एग्जाम दे दिया था, प्लस वन में था और प्रभु को ग्रहण कर चुका था, बढ़ रहा था प्रभु में। उस समय की बात है जब मेरा उम्र शायद सत्रह या अठारह के आसपास कुछ रहा होगा, उतना याद नहीं मुझे। तो क्या हुआ, मेरे घर में दो लोग आए और एक अच्छा दाढ़ी वाला बाबा टाइप से था और उसके साथ एक असिस्टेंट था। और ये दो लोग आए और आ करके पूछे मम्मी किधर है, पापा किधर है? तो पापा मम्मी आए और पापा मम्मी को देखकर वो कुछ बात बोलने लगे कि आपका घर में ये साया है, आपका घर में ये दिक्कत है। तो मेरा पापा डर गए, मम्मी भी डर गई। अब क्या अचानक से बोलने लगे, तो वो खड़े खड़े ही तुरंत पाँच छह ऐसा प्रॉब्लम बताया जो हमारा घर में चल रहा था। और मैं आ, सुन के दंग रह गया कि अच्छा ये तो क्या चल रहा है, वो भी बता दिए। और फिर वो क्या किया, हमारा घर का पीछे तरफ हमारा जो टॉयलेट वॉशरूम था उसके किनारे गए और जाकर उन्होंने वहाँ पे बोला अपना असिस्टेंट को, यहाँ गड्ढा कोड़ो। और जब उन्होंने कुदाल लेकर गड्ढा कोड़ा या ऐसा कुछ खोदा तो वहाँ से एक सांप निकला और उस सांप को उसने पकड़ा और पकड़ के डाल दिया। ये देखकर हम लोग सब डर गए कि अरे यहाँ सांप कैसे आ गया। मेरा पापा ये सोच में पड़ गया कि जरूर कुछ ना कुछ है घर के अंदर में। और वो फिर डरे मरे बोलने लगे चलो आपसे बात करेंगे, और घर के अंदर बैठे और बात करने लगे। और मैं अंदर जाना चाहता था, लेकिन जो मेन जो बाबा था उसका जो असिस्टेंट था उसने मुझे रोक लिया, अंदर जाने नहीं दिया। अंदर कुछ बात कर रहे थे, मैं दूर से ही साइड से ही झाँक कर सुनने का कोशिश कर रहा था। तो उन्होंने बताया कि ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। और फाइनली प्रॉब्लम बताने के बाद में मेरे पापा ने पूछा कि कैसे ठीक होगा। उन्होंने बताया कि इतना रुपया लगेगा, वहाँ से ये जड़ी बूटी लाना पड़ेगा, आपको ये करना, आपको वो करना, कई तरह की चीजें बताया। सब लोग डरे हुए थे। मैं बाहर निकल गया और मैं सारा खेल समझा, और क्योंकि मैं विश्वास में था, मैं प्रभु से प्रार्थना कर रहा था, प्रभु मुझे बताइए क्या करना है। और मैंने हिम्मत करके उस असिस्टेंट को बोल दिया। क्या बोला मालूम है? बोला कि सुनिए, आप ये जो मेरे पापा मम्मी को बता रहे हैं ना, अभी तो वो लोग मान लेंगे, बट दोबारा आप लोग आना मत इस घर में। अगर आप दोबारा आएँगे ना, आपको चप्पल मार के, लात जूता मार कर मेरे घर वाले, मेरे मम्मी पापा खुद आपको भगाएँगे। और पता है, एक हफ्ता के बाद फिर ऐसा ही कुछ सिमिलर केस किसी और घर में हुआ, और तब पापा मम्मी को कंफर्म हो गया कि वो लोग फ्रॉड थे या धोखा दे रहे थे या भोले भाले लोगों को आ, उनका विश्वास और कमजोरी का फायदा उठाकर डरा धमकाकर पैसा लेना चाहते थे, कुछ इस तरह से करके। मेरा विश्वास घर में मैं बताया, मेरे मम्मी पापा मान गए और उस उन्होंने इस बात पर विश्वास नहीं किया उस समय में। तो ऐसा कई चीजें जो है ना हमारे और आपके साथ में होता है। सावधानी से ध्यानपूर्वक सुनिएगा। अभी हम लोग आगे और बात करेंगे आ, yoga से संबंधित कुछ बातों को। देखिए क्या है, yoga अगर आप उसको एक कसरत की तरह लेते हैं, एक्सरसाइज की तरह लेते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो शरीर के लिए फायदेमंद है क्योंकि एक्सरसाइज कर रहे हैं, फिजिकल एक्सरसाइज है। लेकिन अगर आप इसके जड़ तक देखेंगे तो yoga असल में हिंदू धर्म का विश्वास के मुताबिक एक ऐसा विश्वास है, मुक्ति का एक अलग से एक मार्ग है yoga भी। ओके, और जब स्कूल में थे तो हमारे लिए कंपलसरी था, हमें करना होता था, हमने किया। और कुछ किताबें भी मैंने yoga से संबंधित पढ़ा है। तो एक जगह में ऐसा दिखा बताया जाता है कि आप सूर्य को सुबह सुबह देखो और ऐसा विश्वास करो कि सूर्य की शक्ति आप में समा रही है, और आप ऐसा विश्वास करो कि आप धीरे धीरे ब्रह्म में लीन हो रहे हैं, और बोलो अहम ब्रह्मस्ति, मैं ब्रह्म हूं। मतलब ब्रह्म मतलब भगवान है ना, मैं भगवान हूं, आप ऐसा विश्वास करो। तो ये इस तरह का जो विश्वास के साथ जो जुड़ा हुआ बात है उसमें, ये ऐसा है जैसे कि मैं भगवान हूं बोलना। और आपको पता है ऐसा ही एक व्यक्ति बाइबल में जिसने अपने आप को ईश्वर का समतुल्य समझा और उसको स्वर्ग से निकाल दिया गया, उसका नाम है लूसीफर, जो शैतान बन गया है, या हम उसको शैतान आज शैतान के रूप में जानते हैं। तो लूसीफर भी उसने अपना मन में ऐसा घमंड किया कि मैं ईश्वर हूं। बाइबल ऐसा बताता है कि हम कभी ईश्वर नहीं बन सकते। ये एक तरह का पाप है, या हम कहेंगे आत्मिक घमंड है। तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। और जब हम अपने आप को ओम करके खाली करते हैं, ऐसा भी हमें नहीं करना चाहिए, सावधान रहना चाहिए। क्योंकि एक चीज कुछ ऐसा जो हमने घर में रखा है, जो हो सकता है किसी देश का देवी देवता है और हम नहीं जानते हैं अनजाने में, तो शैतान इससे भी कुछ प्रॉब्लम हमारे जीवन में कर सकता है, हमें सावधान रहना है। आइए हम लोग पढ़ेंगे वचन में से कुलुस्सियों दो अध्याय और उसका बीस इक्कीस वचन मैं आपके लिए पढ़ता हूं। कुलुस्सियों दो उसका बीस इक्कीस लिखा है, जब कि तुम मसीह के साथ संसार की आदि शिक्षा की ओर से मर गए हो, तो फिर क्यों उनके समान जो संसार के हैं जीवन बिताते हो? तुम ऐसी विधियों के वश में क्यों रहते हो? परमेश्वर का वचन आपसे पूछ रहा है, क्यों आप इन सब के कंट्रोल में हो कि यह ना छूना, उसे ना चखना, उसे हाथ ना लगाना, इस तरह का चीजें हमें विश्वास नहीं करना चाहिए। यह मनुष्य का परंपरा है। हम जब यीशु मसीह में आए, प्रभु यीशु मसीह को उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण किए, तो इन सब चीजों से हम छूट गए, ये सब नियम से हम आजाद हो गए हैं। आगे तेईस वचन, मैं चाहूंगा आप में से कोई एक जन पढ़ दीजिएगा। कुलुस्सियों दो का तेईस वचन।
इन विधियों में अपनी इच्छा के अनुसार गढ़ी हुई भक्ति की रीति और आत्माहीनता आत्महीनता और शारीरिक योग अभ्यास के भाव से ज्ञान का नाम तो है, परंतु शारीरिक लालसाओं को रोकने में इनमें कुछ भी लाभ नहीं होता।
Okay, thank you so much. यहाँ पर लिखा है ये सब चीज जो है ना भक्ति का रीति और ये शारीरिक योगाभ्यास, ऐसा लगता है कि ये आ, हमारा लालसा को रोकेगा। बहुत लोग बोलते हैं कि योग करो निरोग रहो, मतलब करो योग रहो निरोग, ऐसा। ठीक है, वो एक कसरत के रूप में है, कुछ हद तक सही है, एक्सरसाइज करना चाहिए, लेकिन योग हमारा शारीरिक लालसा को या इस तरह का जो इच्छा अंदर जो पैदा हो रहा है, हमारा बुरा बुरा विचार, उसको नहीं रोक सकता, उसमें कुछ लाभ नहीं हो सकता, क्योंकि पाप का जो ताकत है, वो पाप का जो गुलामी हमारा शरीर में अब भी काम करता है। प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करने के बाद जरूर यीशु मसीह हमें पाप से छुटकारा दिया है, तब भी हम इस शरीर में रहते हुए ऐसा महसूस करते हैं। तो हमें इस बात को जान लेना चाहिए, इसमें भक्ति का रीति तो दिखाई देता है, अपने आप को शून्य करने जैसा भी चीजें रहता है। माइक ऑफ कीजिएगा अगर किसी का ऑन है तो। लेकिन यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि इस शरीर का रोकने का कोई ऐसा, शरीर का लालसा को रोकने का कोई ताकत इसमें नहीं है। तो हमें इन सब चीजों को नहीं मानना चाहिए। पौलुस भी जब तीमुथियुस को शिक्षा देता है तो बोलता है, पहला तीमुथियुस चार अध्याय उसका सात वचन में, मैं आपके लिए पढ़ दे रहा हूं क्योंकि टाइम हो गया है इसीलिए। पौलुस बोलता है कि बूढ़ियों की कथा कहानियों से अपने आप को अलग रखो, उधर ध्यान मत दो। तो कई ऐसा कथा कहानी है पुराना समय में अभी भी, है ना। और लैब व्यवस्था उन्नीस उसका इकतीस वचन में भी लिखा है, भूत सिद्धि करने वालों के पास में मत जाना। तो हमने, मैंने कई ऐसा क्रिश्चियन लोगों को देखा है, जब उनका लाइफ में प्रॉब्लम होता है तो पास्टर के पास नहीं जा करके वो मौलवी के पास में, ओझा गुनी करने वालों के पास में, भूत निकालने वालों के पास में जाते हैं। मैंने ऐसा देखा है, कुछ क्रिश्चियंस को देखा है। तो ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। और आ, कई ऐसा वचन है, आइए हम लोग प्रेरितों के काम उन्नीस अध्याय में से देखेंगे। प्रेरितों के काम उन्नीस अध्याय और उसका अठारह और उन्नीस वचन पढ़िएगा। आप में से जिससे मिले पहले आप खोलिए, प्रेरितों के काम उन्नीस अध्याय उसका अठारह उन्नीस वचन पढ़िएगा।
जिन्होंने विश्वास किया था, उनमें से बहुतेरे ने आकर अपने अपने कामों को मान लिया और प्रकट किया। जादू करने वालों में से बहुतों ने अपनी अपनी पोथियाँ इकट्ठी करके सबके सामने डाल दी। और जब उनका दाम जोड़ा गया तो पचास हजार चांदी के सिक्कों के बराबर निकला।
Okay, thank you so much. यहां पर इस बात को देखिए, बहुत सारे जादू टोना करने वाले उन दिनों में पाए जा रहे थे और ये अन्य जाति लोग हैं। और जब पौलुस और अन्य चेलों का द्वारा सुसमाचार वहां पर पहुंचा तो उन लोगों ने अपना जीवन यीशु के सामने सौंप दिया। और जादू करने वाले जितना उनके पास में बड़ा बड़ा कुछ पोथी होता है या किताबें जो है प्रैक्टिस करने का जो भी मंत्र या विद्या लिखा हुआ रहता है, वो सब कुछ जमा किए और जला दिए। बहुत ज्यादा था और जला दिए। जब उनका दाम जोड़ा गया तो उन दिनों के हिसाब से देखेंगे तो पचास हजार चांदी के सिक्कों के बराबर निकला। अभी के समय में लाखों रुपया उसका दाम होगा। तो इतना कीमत वाला। और आगे लिखा है बीस वचन में, इस ऐसा करने के बाद में इस प्रकार प्रभु का वचन बलपूर्वक फैलता और प्रबल होता गया। तो परमेश्वर का सुसमाचार जब आता है ना, तो हम क्या मानते हैं, क्या विश्वास करते हैं, ये सब चीजें छोड़ देना है। अगर हम नहीं छोड़ते हैं तो परमेश्वर का वचन व्यवस्था विवरण अठारह अध्याय में जैसा बोला है, वो चेतावनी दिया है कि ये घृणित काम करने वाले लोगों को मैं निकालने पर हूं। तो हम और आप भी अगर ऐसा विश्वास करते हैं तो हमारा परमेश्वर भी हो सकता है कि हमें यहाँ से निकाल ले या फिर हमें दंड देने के बारे में सोचे। तो हमें सावधान रहना चाहिए इन सब बातों से। आ, हम लोग एक वचन और पढ़ेंगे, आ, नीति वचन सोलह उसका नौ वचन। नीति वचन सोलह उसका नौ वचन। टाइम हो गया, जल्दी से करेंगे।
मनुष्य मन में अपने मार्ग पर विचार करता है, परंतु यहोवा ही इसके पै, उसके पैरों को स्थिर करता है।
ओके, आ, कई बार है जो लोग सोचते हैं ना पीछे से टोक देंगे तो हमारा काम बिगड़ जाएगा। परमेश्वर का वचन बोलता है कि हमारा पैर को स्थिर करना या हमारा काम को सफल करना, अभी और भी वचन है जो मैं पढ़ा नहीं इससे संबंधित, वो परमेश्वर के हाथ में है, उसका अनुग्रह में है। वो कोई पीछे टोक देगा उससे काम नहीं बिगड़ने वाला है। आइए मैं आपके लिए वचन पढ़ देता हूं, दूसरा कुरिन्थियों ग्यारह अध्याय और उसका तेरह वचन। दूसरा कुरिन्थियों ग्यारह अध्याय उसका तेरह चौदह पंद्रह मैं पढ़ता हूं आपके लिए। क्योंकि ऐसे लोग झूठे प्रेरित और छल के काम करने वाले और मसीह के प्रेरितों का रूप धरने वाले हैं। यह कुछ अचंभे की बात नहीं, क्योंकि शैतान आप भी ज्योतिर्मय स्वर्गदूत का रूप धारण करता है। इसलिए यदि उसके सेवक भी धर्म के सेवकों का सा रूप धरे तो कोई बड़ी बात नहीं, परंतु उनका अंत उनके कामों के अनुसार होगा। ये एक कहानी जो मैं आपको बताने वाला हूं, सुनिएगा ध्यान से। आ, मैं प्रभु का सेवा में बढ़ रहा था, आ, बहुत ज्यादा भी नहीं, अठारह के आसपास का उम्र का होऊँगा, अठारह या उन्नीस। तो क्या हुआ, मेरी छोटी बहन को उसका आंख में एक बिरबिरी या कुछ एक बीमारी जैसा हो गया था। ध्यान से सुनिएगा।
तो ठीक नहीं हो रहा था, दो हफ्ता से ज्यादा हो गया, जबकि वो एक हफ्ता में ठीक हो जाता है। और फिर टाइम और बीतने लगा, ठीक नहीं हो रहा, उसको भी अच्छा नहीं लगता था कि आंख फूला फूला लग रहा है, बाहर लोगों से मिले कैसे करे। तो तब क्या हुआ, एक प्रार्थना करने वाला व्यक्ति जो हमारा एरिया में फेमस था, वो हमारा घर ऐसे विजिट करने के लिए आया था। तो माँ ने बताया कि आ, इसके लिए प्रार्थना कर दीजिए, इसको आंख में ऐसा कुछ हो गया है। तो उसने बोला ठीक है। तो उसने प्रार्थना करने का पहले मम्मी को पूछा कि आ, लाल मिर्चा लेके आओ। तो उन्होंने क्या किया, लाल मिर्चा लिया और फिर कुछ प्रार्थना करके उसको ऐसे घुमा के फिर चूल्हा में डाल दिया। आ, कुछ दिन में मेरी बहन ठीक हो गई। तो चलो अच्छा है, सब लोग घर में खुश थे कि मेरी बहन ठीक हो गई। जिस दिन ये सब हो रहा था मैं उस दिन नहीं था, मैं किसी और गांव में था, सेवा कर रहा था। तो जब मैं वापस लौटा तो मैंने देखा अच्छा ठीक हो गया है, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। तो कौन ठीक किया? तो माँ ने बताया कि एक जन है प्रार्थना करता है, आया और चंगा कर दिया, बहुत अच्छा। तो संजोग से उस दिन जो है आ, वही व्यक्ति जो प्रार्थना करने वाला फेमस व्यक्ति है, आ, जिसको बहुत लोग, आ, मैं, म, म, मम्मी ने मुझे नाना करके इंट्रोड्यूस किया क्योंकि ये आ, नाना हों, होंगे, अंकल नहीं नाना बोल सकते हो करके ऐसा, ठीक है। आ, मैं बात करने लगा और मेरा अंदर में क्यूरियोसिटी, जिज्ञासा था कि ये जानूं कि इसने कैसे किया। तो मुझे डाउट हुआ, तो मैंने पूछा कि क्या आप विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है? तो वो मुझे देखकर मुस्कुराने लगे, आ, कुछ नहीं बोले। फिर मैंने विश्वास किया, फिर मैंने बोला, फिर दोबारा पूछा, क्या आप विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह सशरीर अपना पूरा देह सहित मुर्दों में से जी उठा है? तो फिर भी वो कोई जवाब नहीं दिया। मैंने बोला आप विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह ने क्रूस पर मरकर और जिंदा होकर शैतान को हराया है? आ, मुझे देखकर ऐसे हंसने लगे। और मेरी मम्मी, मेरी बहन और मेरे एक दोस्त पीछे इधर खड़े हैं, हंस रहे हैं। मम्मी बोलती है इससे क्या तुम बाइबल का बात पूछते हैं, तो बाइबल का बहुत बात जानता है, तुमसे अच्छा प्रार्थना करता है। तो मैं ऐसा सुना तो मुझे अच्छा नहीं लगा, लेकिन फिर मैं सोचा कि चलो और बातचीत करते हैं। तो मैंने क्या किया, बोले चलिए हम लोग दोनों मिलकर प्रार्थ-, बाइबल पढ़ेंगे। तो मैं तुरंत बाइबल ले आया और उसको भी एक बाइबल दिया, नया नियम छोटा वाला, और मैं भी बाइबल लिया और मैंने इब्रानियों का पत्र निकाला। मैं उसमें से कुछ वचन को पढ़ा और बोला कि अब आप पढ़िए। पता है आपको जानकर ताज्जुब होगा कि नया नियम का वो इब्रानियों का पत्री में से वो कुछ भी नहीं पढ़ सके और घबराए हुए थे। मैं समझ गया कि ये हो ना हो शैतान की ओर से है और कुछ तो गड़बड़ है। तब मैंने क्या किया, गुस्से में मैंने बोला कि यीशु मसीह के नाम से अभी तुम्हें आज्ञा देते हैं कि इसी समय यहां से चले जाइए, नहीं तो आप सात दिन के अंदर मर जाएंगे।
मैंने ये वार्निंग उनको दे दिया कि यीशु मसीह के नाम से अभी मैं आज्ञा देता हूं, आप यहाँ से तुरंत जाइए, नहीं तो आप सात दिन के अंदर मर जाएंगे। वो व्यक्ति वहीं पे रहा, ज्यादा कुछ तो बोला नहीं, पर मेरी माँ मेरे पे बहुत गुस्सा हो गई, बहुत सारा बात बोल रही थी। वो आदमी वहां से दस पंद्रह मिनट शायद हुआ होगा, चला गया। मैंने थोड़े दिनों के अंदर अपनी छोटी बहन के अंदर बदलाव देखा कि जब भी फैमिली प्रेयर होता है ना, वो बैठती नहीं थी फैमिली प्रेयर में, और यीशु को गाली देने का मन करता था उसको, और घर में मम्मी पापा के बीच बहुत झगड़ा बढ़ने लग गया और कई तरह का विचार वहां होने लगा। और ये सब बातें मम्मी मुझे बताती थी, मैं गांव चला गया था तब भी ये सब चीजें सुन रहा था। एक महीना हुआ, वो व्यक्ति जो नाना जी या जो अंकल थे वो मर गए। मेरे घर के लोग डर गए, माँ डर गई कि जॉन ने ऐसा बात बोला है और ये हो गया। मैं घर गया, जब ये सब चीजें सुना, मेरा घर का स्थिति, तो मैंने प्रार्थना मतलब गिलास में पानी लिया और प्रार्थना किया और उसको आशीष करके मेरी बहन को दिया, घर में छीटा और मेरी बहन के लिए भी प्रार्थना किया। उसके बाद ये सिचुएशन ठीक हुआ है। तो जैसा परमेश्वर का वचन कहता है ना, दूसरा कुरिन्थियों ग्यारह अध्याय और उसका पंद्रह वचन, इसलिए यदि उसके सेवक भी, उसके मतलब शैतान के सेवक, ठीक है, धर्म के सेवकों का स्वरूप धरे तो कोई बड़ी बात नहीं है, परंतु उसका अंत उनके कामों के अनुसार होगा। आइए, अगर ऐसे लोग हैं, हम उन्हें जांचे परखे, ऐसा ही हम विश्वास नहीं कर ले। एक बार और ऐसी चंगाई करने के लिए एक घर में, मेरे दोस्त के घर में एक स्त्री आई थी, बोली मैं प्रार्थना करती हूँ, लेकिन उन्होंने चंगाई के लिए बहुत लंबा लिस्ट में से एक लिस्ट ये भी था, सिंदूर और काला मुर्गा। मैंने अपना उस दोस्त के घर में गया, चेतावनी दिया, समझाया, ये बिल्कुल मत करना, परमेश्वर से दूर हो जाओगे, परमेश्वर इससे घृणा करता है। तो हम कई लोग अगर हम ऐसा करते हैं तो हमें सावधान रहना है। इन सब दुनिया का विचारों से हमें अपने आप को अलग रखना है। आज परमेश्वर आपसे पूछना चाहता है, पवित्र आत्मा आपको याद दिलाना चाहता है कि अगर कोई ऐसा विश्वास है, मान्यता है, जिसका चक्रव्यूह में आप फंसे हुए, जिसे आप मानते हैं, या राशिफल देखने का आपका आदत हो चुका है, तो आज परमेश्वर आपसे कहता है कि आप उसमें से बाहर निकल जाओ, क्योंकि ये घृणित काम है और परमेश्वर नहीं चाहता कि आप वो चीज करो, नहीं तो परमेश्वर का दंड हम विश्वासियों पर आएगा। मेरा हाथ को यहाँ पे देखिएगा स्क्रीन में, मान लीजिए ये हंड्रेड है, है ना, सौ। परमेश्वर चाहता है कि हम इतना विश्वास करें और उसमें से आधा विश्वास तो हम लोग यही सब मान्यता और परंपराओं में करने में लगे हुए हैं। तो हम किस तरीके से पूर्ण रूप से परमेश्वर पर विश्वास करेंगे? हम खुद दुनिया का अलग अलग चीजों से डरने लगे कि भाई बिल्ली रास्ता काट दिया तो मेरा क्या होगा।
ये खाली आज के दिन अब मेरा क्या होगा, हम डर रहे कहीं और, और परमेश्वर से नहीं डर रहे, परमेश्वर का आदर नहीं कर रहे, तो हम कैसे परमेश्वर पर पूर्ण रूप से विश्वास करेंगे? आइए इस बंधन को हम तोड़ दे और परमेश्वर के पास में आए और प्रभु से कहे, प्रभु जी अब तक हमने इन बातों का विश्वास करता रहा है, आज से नहीं करेंगे, इन सब बंधनों को छोड़ते हैं, तोड़ते हैं करके कहिए। आइए हम लोग अपने आप को समर्पण करें प्रभु के हाथों में। अगर कुछ ऐसा चीजें हैं जो पवित्र आत्मा आपको याद दिला रहा है इन सब विश्वास के बारे में, तो आइए हम माफी मांगे और प्रभु से कहे, प्रभु क्षमा कर। इस समय मैं आपके लिए प्रार्थना करना चाहता हूं। आप जहां कहीं भी है, आप चाहे तो अपने आंख को बंद कर सकते हैं या फिर आप माइक को बंद रखे अपने मन में प्रार्थना करते हुए प्रभु से माफी मांग सकते हैं। आइए प्रार्थना करेंगे। ओ परमेश्वर, हम आपसे माफी चाहते हैं प्रभु जी। हम ऐसे परिवार में पले बढ़े, ऐसे माहौल में बढ़े हैं प्रभु, कई तरह का मान्यता और विश्वास पाया जाता है, परंतु तू हमें सिखाता है प्रभु और चेतावनी देता है कि इन सब विश्वास में हमें नहीं पड़ना है। ओ परमेश्वर, हम आपसे माफी मांगते हैं कि हम ऐसे विश्वासों में पड़े रहे प्रभु। आज से हम ये निर्णय लेते हैं प्रभु जी, हम ऐसा नहीं करेंगे। जो बीत गया है प्रभु उसके लिए माफ कर दीजिए, और अब से प्रभु इस बंधन से हम छुटकारा पाकर आपके लिए जी सके प्रभु, आपके लिए ही प्रभु जी हमारा जीवन हो और हम आप पर प्रभु जी पूरा विश्वास रख सके, कोई और चीजें हमें यहाँ से हमारा विश्वास को डगमगा ना सके प्रभु, ऐसा हम आपसे चाहते हैं। यीशु के नाम से हम इस प्रार्थना को मांगते हैं, आमीन।